नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। बड़ी खबर Supreme Court से Uddhav Thackeray को लगे एक बड़े झटके से जुड़ी हुई सामने आ रही है। महाराष्ट्र की राजनीति में shiv sena किसकी, shiv sena का सिंबल किसका, इसको लेकर पिछले कई महीनों से जंग जारी एकनाथ शिंदे और Uddhav Thackeray के बीच में देखने को मिल रही थी। इस पूरे मसले में आज अहम सुनवाई Supreme Court में हुई और Supreme Court ने साफ कह दिया कि इस पूरे मामले में Election Commission में ही फैसला सुनाया जाएगा। इस फैसले को लेकर क्या कुछ बड़ी अपडेट है, Supreme Court में आज क्या कुछ हुआ, बड़ी जानकारी के साथ मेरे साथ न्यूज रूम से जुड़े हुए हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. आज Supreme Court में क्या कुछ हुआ?
देखिए, आज Supreme Court में एक तरीके से यह तय हो गया कि Uddhav Thackeray के हाथ में कुछ नहीं बचा। Uddhav Thackeray का shiv sena से अब कोई रिश्ता बचेगा नहीं बचेगा। ये गुहार जो उन्होंने लगाई थी कि Election Commission एकनाथ शिंदे चले गए, उन्होंने कहा भाई अब इलेक्शन होने वाला है, BMC का भी चुनाव आएगा और चूंकि हमारे पास सबसे ज़्यादा एमएलएज है, सबसे ज़्यादा एमपीज है, हमारे साथ पूरी की पूरी पार्टी है। और आज तो ये भी खबर आई कि बाला साहब ठाकरे के ज़माने से दो ऐसे शख्स जो उनकी सेवा में रहते थे मातोश्री में, उन्होंने भी पाला बदल लिया, वो भी चले गए एकनाथ शिंदे के पास। मतलब ये बड़े-बड़े लीडर हो या छोटे-छोटे कार्यकर्ता हो, सब shiv sena को छोड़ के वो एकनाथ शिंदे गुट के पास चले गए। अब Uddhav Thackeray के पास क्या है? तो आदित्य ठाकरे है और मातोश्री है, और ये कि वो हिंदू हृदय सम्राट बाला साहब ठाकरे के सुपुत्र हैं। इसके अलावा इनके पास कुछ नहीं बचा। और जब एकनाथ शिंदे पहुंचे थे Election Commission पे कि आप ये फैसला करें कि ये जो तीर धनुष का जो निशान है वो हमें दिया जाए क्योंकि हम ओरिजिनल shiv sena हैं, तो Uddhav Thackeray भाग के पहुंच गए Supreme Court. उन्होंने कहा कि भाई ऑलरेडी केस चल रहा है डिस्क्वालिफिकेशन का, Supreme Court से अभी तक कोई फैसला नहीं आया है, तो आप इस याचिका की सुनवाई कीजिए और सबसे पहले एकनाथ शिंदे को ये आदेश दीजिए, Election Commission को ये कहिए कि जब तक ये पूरा मसला डिस्क्वालिफिकेशन का वो सॉल्व नहीं हो जाता है तब तक Election Commission इसके ऊपर कार्रवाई नहीं करे। अब इसी बात की सुनवाई शुरू हुई तो Kapil Sibal साहब सबसे पहले कूद के आगे आगे, वो तो पता नहीं हारने के लिए ही चुन वहां Supreme Court में पहुंचते, मैं जीतते हुए तो उनको नहीं देखा। क्यों, कैसे लोग कहते इतने बड़े बड़े वकील कन में उनकी गिनती
आप गलत चीजों का वकालत करेंगे तो जीतेंगे कैसे?
बस बिल्कुल सही आपने कहा। तो लेकिन वो आर्गुमेंट भी जो उन्होंने उठाया वो सबसे पहले चले गए कि भाई एकनाथ शिंदे का लोकस स्टैंडाई क्या है कि वो Election Commission में जाकर के सिंबल के ऊपर हमला करे, सिंबल की मांग करे। अब ये बात समझ में नहीं आती कि भाई वो पार्टी के सबसे बड़े लीडर हैं, जिस पार्टी का वो सिंबल के को मांग कर रहे हैं उसके सबसे ज्यादा एमएलएस का समर्थन उनके पास है, आपके पास कुछ नहीं है। तो जिसके पास बहुमत है, जिसके पास सबसे ज्यादा एमएलएस है, उसको आप पूछ रहे हो कि भाई लोकस स्टैंडाई क्या है? भाई लोकस स्टैंडाई ये है कि ये व्यक्ति उन लोगों के द्वारा लीडर घोषित हुआ है जो पिछले चुनाव में तीर धनुष के सिंबल पे चुनाव जीत के आए हैं। ये उनका लोकस स्टैंडाई है। आप सीधे सीधे, और वहां पे जज साहब भी को भी लगा कि भाई ये क्या मांग है, तो हुआ यही कि अंततोगत्वा कोर्ट ने ये कहा कि डिस्क्वालिफिकेशन का मसला जो चल रहा है, जो हम उस पर सुनवाई हो रही है, वो अलग मसला है, इसमें सिंबल का मसला आता ही नहीं है। रीजन सिंबल देने का काम Supreme Court का नहीं है, सिंबल देने का काम, पार्टी को रिकॉग्नाइज करने का काम, पार्टी का क्या सिंबल किसके पास होगा नहीं होगा, ये काम किसका है? वो Election Commission का है। Election Commission अपने आप में एक संवैधानिक संस्था है। आप हर चीज़ के लिए Supreme Court रोते हुए बच्चे की तरह चले गए, हर जगह कोई भी प्रॉब्लम है Supreme Court में रोना शुरू कर दिया, तो ये तो चलेगा नहीं। और इसलिए कोर्ट ने कहा कि भाई हम Election Commission को इस तरह का आदेश नहीं दे सकते। याचिका जो ये जो गुहार लगा रहे थे कि Election Commission को रिस्ट्रेन किया जाए, वो याचिका हो गई रद्द। और Supreme Court की तरफ से अब कोई बाधा नहीं है Election Commission के पास कि वो इस मसले के ऊपर डिसाइड करे कि Uddhav Thackeray के पास ये तीर धनुष होना चाहिए या फिर एकनाथ शिंदे गुट के पास।
जी, और सारे डॉक्यूमेंट तो पहले से ही Election Commission के पास पहुंच चुके हैं।
देखिए, Election Commission के सामने अब तो ये ओपन एंड शट केस है। ये जो आज जो झटका लगा है, ये झटका इतना करारा झटका है Uddhav Thackeray के लिए कि उनके आज तो वहां पे मातम, वो इसलिए क्योंकि Election Commission भी नियम कानून से चलता है। Election Commission के सामने भी प्रेसिडेंस है कि भाई कौन क्या कैसे वो डिसाइड होगा। कैसे डिसाइड होता है? डिसाइड होना बहुत ही सिंपल है। एक पैरेलल केस में बता देता हूं। कुछ दिन पहले मौत हुई किनकी? रामविलास पासवान की। तो चिराग पासवान और उनके चचा जान में झगड़ा हो गया, पारिवारिक पार्टी आपस में टूट फूट, टूट फूट होने के बाद दोनों ही चले गए कि भाई सिंबल हमारा, सिंबल हमारा, सिंबल हमारा। चिराग पासवान बोले कि ये तो मेरे पिताजी हैं। चिराग पासवान ने ये कह दिया कि भाई ये हमारा, उसने एक नई समिति बना ली पार्टी के अंदर और उससे रेजोल्यूशन पास करवा दिया कि हम ओरिजिनल हैं, ऑफिस बेरर्स के नाम ये वो सारा लिस्ट वगैरह जाकर दे दिया। Election Commission ने क्या किया? उन्होंने कहा भाई पशुपति जी आपके पास क्या है? बोला उसके पास सब कुछ है, उनके पिता का नाम है, ये है वो है, हमारे पास एमपीज और एमएलएज हैं।
केस क्लोज हो गया, खत्म कहानी। कहने का मतलब क्या हुआ कि आप हिंदू हृदय सम्राट पूजनीय बाला साहब ठाकरे के आप सुपुत्र भले होंगे, Election Commission कोई मोनार्की को फॉलो नहीं करता। वो सीधा सीधी ये देखता है कि जो चुने हुए प्रतिनिधि हैं उसमें बहुमत किसके साथ है, वही ओरिजिनल पार्टी होगी। आपके पास न ज्यादा संख्या में एमपीज है, क्योंकि एमपीज का तो रिकॉग्निशन ऑलरेडी एकनाथ शिंदे गुट को लोकसभा के अंदर में मान लिया गया है भाई कि यही ओरिजिनल है, तो एक जगह तो रिकॉग्निशन ऑलरेडी मिल चुका, दूसरी जगह असेंबली के अंदर रिकॉग्निशन मिल चुका, कई सारे आपके पार्षद जो इलेक्टेड मेंबर्स हैं वो आ गए हैं, तमाम डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट्स, और तो और अभी एक सप्ताह पहले खबर आई थी कि जो देश भर में तमाम स्टेट हेड्स हैं संगठन के, उन्होंने भी एकनाथ शिंदे के साथ ज्वाइन कर लिया। तो आपके पास बचा क्या है? जो कागजात दो और एडिशनल पेपर्स जाकर के उसने जमा किए होंगे, जब ये आठ नौ स्टेट के जो स्टेट चीफ हैं वो आकर के एकनाथ शिंदे को अपना समर्थन देते हैं, तो तो कहने का मतलब ये है कि आज पिटीशन ही रिजेक्ट नहीं हुआ, याचिका खारिज नहीं हुई, Uddhav Thackeray के हाथ से तीर धनुष गिर गया, वो एकनाथ शिंदे के पाले चला गया। अब ये जो इलेक्शन सिंबल है वो एकनाथ शिंदे के पास जाएगा और Uddhav Thackeray को किसी नए सिंबल से चुनाव लड़ने की जरूरत पड़ेगी। लेकिन मैं एक अंदर खाने की बात बता दूं, जब कभी भी अभी जो मीटिंग्स इंटरनल होती हैं, जो खबर जो आती है बाहर shiv sena के सोर्सों से, वो लगातार Uddhav Thackeray और आदित्य ठाकरे अपने नेताओं को ये कहते हुए पाए गए हैं कि हमें जो चुनाव जो लड़ना है उसमें हमारी ये भी तैयारी होनी चाहिए कि हमें नए सिंबल के साथ लड़ना है, तो ये भी ध्यान रखना चाहिए। तो जो प्लानिंग चल रही थी Uddhav Thackeray की, उसी के मुताबिक Supreme Court ने फैसला कर दिया। बहुत बड़ा झटका और ये क्लेम, ये दंभ कि हम ओरिजिनल shiv sena है, इस पे आज बहुत बड़ा कुठाराघात कहीं इधर उधर से नहीं, सीधे सीधे Supreme Court से हुआ है।
तो Supreme Court से हरी झंडी मिल गई है। इस पूरे मामले को लेकर काफी दिनों से सुनवाई पेंडिंग थी, तो अब जल्दी जल्दी फैसला आएगा Election Commission ऑफिशियली।
देखिए, आज आज तो आपने ये सवाल कर दिया, लेकिन एक आज ऐतिहासिक दिन भी रहा, क्योंकि आज पहली बार Supreme Court की सुनवाई लाइव टेलीकास्ट हुई और इस ऐसे केस में जिसमें देश भर में लोगों का इंटरेस्ट बना हुआ था कि भाई Uddhav Thackeray और एकनाथ शिंदे में, माने ऑटो और मर्सिडीज के बीच में किसकी जीत होती है, तो वो उस दृष्टि से भी आ, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। अब इसके ऊपर सुनवाई होगी कि भाई ये जो डिस्क्वालिफिकेशन का जो की जो याचिका जो ओरिजिनली एकनाथ शिंदे ने डाली थी, उसके बाद सप्लीमेंट्री बहुत सारी चीज़ें जो है इसमें Uddhav Thackeray के गुट की तरफ से किया गया, फिर जो पुराने स्पीकर हुआ करते थे उनके डिप्टी स्पीकर उनके द्वारा किया गया। अब इसकी सुनवाई में तेजी होगी, लेकिन for all said and done, राजनीतिक तौर पे महाराष्ट्र की कहानी Uddhav Thackeray के लिए खत्म हो गई है। वहां सरकार चल रही है, बहुमत की सरकार है। डेमोक्रेसी में बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर ये होता है कि सदन के अंदर किसके पास बहुमत है। ये टेक्निकल आर्गुमेंट देकर Supreme Court, हाई कोर्ट के आदेश जो हैं वो असेंबली के अंदर नहीं चलते। असेंबली को चलाने का अपना एक अलग कानून है। डेमोक्रेसी में कोई बैकडोर एंट्री नहीं होती। डेमोक्रेसी में जो सदन के अंदर बाहुबली है वही कुर्सी का हकदार होगा। तो सरकार वहां चल रही है, सिंबल Election Commission तय कर ही देगा। पार्टी टूट ही चुकी है, जो बड़े-बड़े लीडर थे वो चले भी गए हैं और इस इलेक्शन सिंबल के बाद जो कुछ भी बचे खुचे हैं जो Uddhav Thackeray के साथ हैं वो भी छोड़ के एकनाथ शिंदे गुट में शामिल हो जाएंगे, ऐसा लग रहा है।
धन्यवाद जानकारी के लिए। तो महाराष्ट्र की राजनीति में नई सरकार बनने के बाद से सिंबल की लड़ाई दोनों के बीच में काफी देखने को मिली थी, जिसको लेकर शिंदे गुट की तरफ से दावा ठोका गया कि वो ही असली shiv sena है, उन्हें सिंबल का हक दिया जाए। उसके बाद Supreme Court में आज सुनवाई हुई और सुनवाई में बड़ा फैसला Supreme Court ने ये लिया कि इसकी पूरी सुनवाई Election Commission ही करेगा, यानी कि Election Commission अब ये जल्द डिसाइड करेगा कि shiv sena का सिंबल किसके पास जाएगा। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन अशोक के साथ मैं पूजा, Capital TV.